Good evening guys, how are you doing? Hope you are doing well. Guys, आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को कवर करने वाले हैं। आज हम दो टॉपिक को एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं। देखिए, इंग्लिश बोलते वक्त काफ़ी बार आपको एक कंफ्यूजन होती होगी ना, कभी हम क्या के सेंस में वर्ड का यूज़ करते हैं तो कभी जो के सेंस में वर्ड का यूज़ करते हैं, लेकिन दोनों का यूज़ करने का तरीका अलग होता है, सेंटेंसेस अलग होते हैं। तो पहचाने कैसे कि कब हम जो के सेंस में वर्ड का यूज़ करें और किस तरह करें, और क्या के सेंटेंसेस में वर्ड का यूज़ करें, किस तरह करें, ये हमें बहुत ही कंफ्यूजन होती है। आज के इस वीडियो में आपको ऐसे ही कुछ वर्ड्स करवाने वाली हूँ जो WH family वर्ड्स भी होते हैं, साथ में रिलेटिव प्रोनाउन भी होते हैं। स्टूडेंट को बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन होती है इन्हें पहचानने में। तो आप वीडियो को विदाउट स्किप किए फुल वॉच करते हो तो आपको ये कंफ्यूजन कभी नहीं होगी। इंग्लिश बोलते वक्त आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा डब्ल्यू एच वर्ड्स है हु। हु का use as a WH family words के रूप में करना चाहते हैं तो आपका हिंदी वाला सेंटेंस आएगा कौन। जब आप किसी पर्सन के बारे में नहीं जानते हो, आपको पता करना होता है कि तुम कौन हो, वहाँ कौन गया, मतलब आपको सब्जेक्ट के बारे में जानकारी नहीं होती, आप सब्जेक्ट के बारे में पूछते हो। ठीक है, आपको सेंटेंस देख के समझ में आ रहा होगा कि वहाँ कौन गया, तुम कौन हो, आ, उसका भाई कौन है, तो मतलब आप सब्जेक्ट के बारे में नहीं जानते हो, आप पूछ रहे हो। ठीक है, और हु का सेकंड मीनिंग होता है जो। जो के सेंटेंसेस में भी हु का यूज करते हैं। देखिए, जो के सेंटेंसेस में हम हु का यूज करते हैं, विच का यूज करते हैं और व्हाट का यूज करते हैं। तो हम पहचानेंगे कैसे कि हु का यूज कब करें जो के सेंटेंस में। चलिए मैं आपको वो भी बता देती हूँ। हु का यूज आप पर्सन के लिए कीजिएगा। जब आप किसी पर्सन के बारे में बात कीजिएगा तब वो हु का यूज जो के सेंटेंसेस में किया जाता है। सेंटेंसेस के थ्रू मैं बताती हूँ, जैसे उस घर में कौन है, आप सब्जेक्ट के बारे में जानते हैं? आप सब्जेक्ट के बारे में नहीं जानते ना कि उस घर में कौन है, आप सब्जेक्ट के बारे में पूछ रहे हैं। तो वो sentences WH family words बनाने वाले सेंटेंसेस क्या होते हैं, सबसे पहले आपको WH family वर्ड्स का यूज करना होता है, देन आप उसमें हेल्पिंग वर्ब का यूज कीजिएगा, देन सब्जेक्ट का यूज कीजिएगा, देन आपका इसमें वर्ब आएगा, मेन वर्ब आपका वर्ब का क्वेश्चन फॉर्म आ सकता है आपके सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग। उसके बाद आपके अदर वर्ड्स आएंगे और क्वेश्चन मार्क आएंगे। ठीक है, ये हमारे WH family वर्ड्स को बनाने के स्ट्रक्चर होते हैं। तो उस घर में कौन है, यहाँ हम सब्जेक्ट के बारे में जानकारी चाहते हैं तो सब्जेक्ट यहाँ नहीं रहेगा। ठीक है, जनरली सारे WH family वर्ड्स में सब्जेक्ट रहते हैं, लेकिन कौन वाला जो आप सेंटेंसेस बनाते हो ना उसमें सब्जेक्ट नहीं रहते हैं, क्योंकि आप सब्जेक्ट के बारे में जानना चाहते हो। तो इस सेंटेंसेस को हम बोलेंगे who is there in that house. Who is there in that house, उस घर में कौन है। उसी तरह से वहाँ कौन गया, अगर आप ये जानना चाहते हो कि वहाँ कौन गया, आपको पता नहीं है वहाँ कौन गया है, आप उसके बारे में जानना चाहते हो तो आप इस सेंटेंसेस को बनाओगे। तो यहाँ कोई काम कंप्लीट हो गया है, जाने का काम कंप्लीट हो चुका है, यानी कि परफेक्ट वाले सेंटेंसेस बनेंगे। हम बोलेंगे Who has gone there, who has gone there, वहाँ कौन गया, who has gone there. देखिए ये हमारा WH family वर्ड्स हो गए, ये हेल्पिंग वर्ब हो गया, सब्जेक्ट नहीं होता है, ये हो गया मेन वर्ब और ये अदर वर्ड्स, ठीक है। Who has gone there, वहाँ कौन गया। तो ये तो हम लोगों ने दो सेंटेंसेस किया जो हमारे WH family वर्ड्स वाले क्वेश्चन थे। लेकिन जब हम जो वाला सेंटेंस निकालते हैं, जैसे कि रवि एक अच्छा लड़का है जो सबकी मदद करता है, तो यहाँ पे जो आपका आ रहा है ना, तो जो के लिए आपको क्या करना है, हु का यूज करना है। आप यहाँ पर्सन के बारे में बोल रहे हैं ना, व्यक्ति के बारे में आप बोल रहे हैं कि रवि एक अच्छा लड़का है, जो, जो यानी कि रवि के बारे में आप बता रहे हैं, रवि एक लड़का है, रवि व्यक्ति है, तो उसके व्यक्ति के बारे में आप बात करोगे तो वहाँ पे हु का यूज करोगे। तो इस सेंटेंसेस को रवि एक अच्छा लड़का है, सिंपल सा सेंटेंस बनाएंगे। देखिए इसके लिए आपको टेंसेस का आना बहुत ही ज़रूरी है। कोई सा भी सेंटेंस बनाओ, टेंसेस मॉडल्स का आना आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो Ravi is a good boy, Ravi एक अच्छा लड़का है। उसके बाद जो के सेंस में आपको क्या यूज़ करना है, हु का यूज़ करना है। सब कुछ जानता है, तो सब कुछ जानता है यानी कि नोज एवरीथिंग। आप बोलेगा मैम यहाँ नोज कैसे आ गया, नो में वर्ब का फिफ्थ फॉर्म कैसे आ गया? तो guys Ravi third person singular है ना, रवि की बात की गई है तो रवि के अकॉर्डिंग ही हमारा वर्ब लगा है, ठीक है, रवि के अकॉर्डिंग ही हमारा वर्ब लगा है। तो Ravi is a good boy who knows everything, Ravi एक अच्छा लड़का है जो सब कुछ जानता है। तो इस तरह से हमारे सेंटेंसेस बनाए जाते हैं। अगर हमें किसी से क्वेश्चन पूछना हो और उसमें कौन आते हैं तो उसमें हु का यूज़ करेंगे इस स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए। लेकिन जब जो वाले सेंटेंसेस आते हैं तो पहले आपको सेंटेंसेस को पूरा पढ़ना है। सेंटेंस बहुत ईजिली इसमें बनते हैं। जब आप रिलेटिव प्रोनाउन की बात करते हो तो सब्जेक्ट सेंटेंस बहुत ही ईजिली बनते हैं। उसमें आपको पहले जो सेंटेंसेस रहते हैं उसे फ्रेम करना होता है। आपके सिंपल सेंटेंसेस भी हो सकते हैं, टेंसेस से रिलेटेड हो सकते हैं, मॉडल से रिलेटेड हो सकते हैं, कोई सा भी सेंटेंस होगा उसे फ्रेम करना है। फिर जो के सेंस में बस आपको हो का यूज़ करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। यह वही लड़का है जो सबकी मदद करता है। तो पहले आप क्या कीजिएगा, यह वही लड़का है, इसका एक सेंटेंस बना लीजिएगा। उसके बाद जो के लिए आप हो का यूज़ कर लीजिएगा, सबकी मदद करता है, इसका सेंटेंस बना लीजिएगा। बहुत ईजिली बनेंगे, आराम से आप बनाइएगा और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और इन सब की पीडीएफ आपको मेरी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, इसलिए आपको इसके स्क्रीनशॉट या नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। बस मैं आपसे जो क्वेश्चन कर रही हूँ बस उसका आंसर देते हुए चलिए। चलिए इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। गाइस अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो मैं कमेंट बॉक्स में उसके लिंक पिन कर दूंगी, आप वहां पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से सारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं।
नेक्स्ट है होम। होम का यूज़ हम कब करते हैं? होम का अगर WH family वर्ड्स के रूप में देखें तो हम किसे के सेंस में होम का यूज़ करते हैं। जैसे आप ऐसे सेंटेंसेस बोलते हो ना, तुम किसे जानते हो और वह किसके साथ गया, किससे किसके दोनों बातें की है, ठीक है। वह किसके साथ गया, वो किसकी मदद किया, आ, तुम किसे ढूंढ रहे हो, तुम किसके बारे में बात कर रहे हो, यानी कि उस किसी व्यक्ति के बारे में आप जानना चाहते हो तो हुम का यूज़ करेंगे। और जिससे के सेंस में भी हुम का यूज़ करते हैं, जैसे तुम वही हो ना जिससे मैं जानती हूँ, ऐसा बोल दो ना, तुम वही हो ना जिससे मैं जानती हूँ, ये वही लड़का है ना जिसे मैंने कल किताब दिया था, आ, वो मेरा फ्रेंड है जिसे मैंने कल पार्टी में देखा था, आ, ये वही टीचर है ना जिससे हम लोग पढ़ते हैं, तो जिससे या जिससे के लिए भी हम होम का यूज़ करते हैं। ये रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में यूज़ होता है। तो हमारा पहला सेंटेंस है तुम किसे ढूंढ रहे हो, WH family वर्ड्स है। तुम किसे ढूंढ रहे हो, WH family वर्ड्स है, तो हमारा सेंटेंस बनेगा whom are you looking for, whom are you looking for, whom आपका WH words, helping verb, subject, main verb and आपका ऑब्जेक्ट। ये मेन वर्ब के साथ ही आया है, अगर ऑब्जेक्ट रहता तो यहाँ ऐड कर देते हैं। सिंपल से स्ट्रक्चर जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया वही स्ट्रक्चर इसमें लगते हैं। नेक्स्ट है तुमने किसकी सहायता की, तुमने किसकी सहायता की, तो किसके के सेंस में होम का यूज करेंगे, किस तरह करेंगे। देखिए रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में जिससे के सेंस में अलग तरीके से होम का यूज किया जाता है और किसी के सेंस में अलग तरीके से होम का यूज किया जाता है, तो दोनों तरीका आपको सीखना जरूरी है, तभी आप इसका यूज अपने स्पोकन इंग्लिश में कर पाओगे, ठीक है। तो इस सेंटेंसेस को बोलेंगे होम डिड यू हेल्प, तुमने किसकी सहायता की, होम डिड यू हेल्प. तो ये आपको समझ में आ गया WH family वर्ड्स के रूप में कैसे करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है वह मेरा दोस्त है जिसे आपने पार्टी में देखा था। वह मेरा दोस्त है, पहले सिंपल सेंटेंसेस आप बना सकते हो। The man is my friend, the man is my friend, वह मेरा दोस्त है, सिंपल सेंटेंस बना दिए। जिसे आपने पार्टी में देखा था, जिसे के लिए आपको क्या यूज करना है, होम का यूज करना है। आपने पार्टी में देखा था, आपका पास्ट वाला सेंटेंस हो गया, तो हम बोलेंगे you met at the party, at the party. तो आपको समझ में आ गया सेंटेंस कैसे बना, सिंपल सेंटेंस है, वो मेरा दोस्त है, the man is my friend, जिससे यानी कि होम आपने पार्टी में देखा था, you met at the party, ठीक है। पार्टी में देखा था या फिर मिला था, अगर देखने की बात करें तो हम यहाँ पर सा का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। और मिलने की बात, अगर मिलने की बात करते हैं तो मैट का यूज करते हैं। नेक्स्ट है आप किससे पूछ रही हो, यहाँ तो किससे मैंने पूछा, यानी कि WH family वर्ड्स का यूज करना और इस सेंटेंसेस को आपको फ्रेम करना है। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है वेयर। वेयर का मतलब होता है कहाँ। अगर WH family वर्ड्स के रूप में आप वेयर का यूज करते हो तो आपके सेंटेंसेस आएंगे, तुम कहाँ जा रहे हो, तुम कहाँ से हो, आ, तुम कहाँ से सोए थे, तुम कहाँ, आ, तुम का, उसके साथ कहाँ गए थे, यानी कि कहाँ, आप प्लेस के बारे में पूछते हो, ठीक है। जब आप WH family वर्ड्स के रूप में वेयर का यूज़ करोगे यानी कि आप प्लेस के बारे में पूछते हो।
लेकिन वेयर का यूज़ हम जहाँ के भी सेंस में करते हैं। जहाँ तुम रहती हो वहाँ मैं भी रहती हूँ, जहाँ तुम इंग्लिश सीखते हो वहीं तो मैं भी इंग्लिश सीखती हूँ, जहाँ तुम जा रहे हो मुझे भी लेते जाना, जहाँ तुम पढ़ते हो वहाँ का एड्रेस मुझे बता देना। तो जहाँ जहाँ आपका सेंटेंसेस में आते हैं उसके लिए भी आपको वेयर का यूज़ करना होता है। ये भी प्लेस के बारे में पूछने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन इसमें सेंटेंसेस अलग तरीके से बनाए जाते हैं। चलिए सेंटेंसेस को बनाते हैं। आप कहाँ जा रहे हो, आप कहाँ जा रहे हो, तो आप बोल सकते हो वेयर आर यू गोइंग। आप कहाँ जा रहे हो, where are you going. Next है आप कहाँ थे, मैंने काफ़ी देर से आपको देखा नहीं, आप कहाँ थे, तो आप क्या बोल सकते हो इसके लिए, आप बोलोगे where were you, where were you, आप कहाँ थे, वेयर वर यू। ठीक है, ये सेंटेंस आपने बना दिया। नेक्स्ट है मैं जानता हूँ आप जहाँ जा रहे हो, मैं जानता हूँ जहाँ आप जा रहे हो, तो मैं जानता हूँ, इसके लिए सिंपल सेंटेंस आप क्या बनाओगे, I know. उसके बाद जहाँ के लिए आप वेयर का यूज़ कर दोगे, आप जा रहे हो, यू आर गोइंग। कितना सिंपल सेंटेंस है ना, बहुत सिंपल सेंटेंस है, बहुत ईजिली आप इसका यूज़ करना सीख जाओगे। बस आपको ध्यान से देखना है। I know where you are going, मैं जानता हूँ जहाँ आप जा रहे हो। नेक्स्ट है मैं भी वही रहता हूँ जहाँ आप रहते हो, मैं भी वही रहता हूँ जहाँ आप रहते हो, तो हम बोलेंगे I also live at the same place. मैं भी वही रहता हूँ, I also live at the same place जहाँ आप रहते हो, वेयर यू लिव। ठीक है, I also live at the same place where you live, मैं भी वही रहता हूँ जहाँ आप रहते हो। तो वेयर का यूज जहाँ और कहाँ के सेंस में समझ में आ गया। जैसे नेक्स्ट सेंटेंस है आप कहाँ से हो, आप लोग ज़रूर कमेंट बताइएगा कि आप लोगों का नाम क्या है और आप कहाँ से हैं। ठीक है, और इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, इससे कुछ नया सीखने को मिल रहा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि जो आपने सीखा है आपका फ्रेंड भी वो सारी चीज़ें सीख पाए। चलिए इसी के साथ हम वीडियो को ये कंटिन्यू करते हैं। अब है हमारा व्हाट। व्हाट बहुत ही कॉमन है, बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। व्हाट का यूज़ करते हैं क्या के सेंस में। जब हमारा क्या आता है, तुम्हारा नाम क्या है, तुम क्या करते हो, तुम क्या खा रहे हो, तुम क्या पढ़ रहे हो, तुम क्या करते हो, तुम्हारी जॉब, तुम्हारी जॉब क्या है। तो जब भी आपके हिंदी वाले सेंटेंसेस में क्या आते हैं, ठीक है, क्या आते हैं, उसके लिए आपको व्हाट का यूज़ करना है। लेकिन जो के सेंस में भी हम व्हाट का यूज़ करते हैं। जो के सेंस में हम, हमने क्या सीखा था कि विच का भी यूज़ हम जो के सेंस में करते हैं, है ना, और हु का भी यूज़ हम जो के सेंस में करते हैं। तो हु का यूज़ जो के सेंस में किए थे जब हमें किसी पर्सन के बारे में जानना होता है तब, लेकिन व्हाट का यूज़ जो के सेंस में आप तब करोगे जब आपको किसी के थॉट के बारे में बात करनी हो। थॉट यानी कि मन, उसके विचार, ठीक है? मन, विचार, उसके जो कहने का मतलब है, उसके अगर बात करना चाहते हो तो भी व्हाट का यूज़ करते हो। एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाती हूँ। पहले सेंटेंस है, वह क्या कर रहा है? आप नहीं जानते हो कि वह क्या कर रहा है तो आपने अदर पर्सन से पूछा कि वह क्या कर रहा है, उसे बुला कर लाओ। तो आप बोलोगे, वह क्या कर रहा है? What is he doing what is he doing वह क्या कर रहा है? नेक्स्ट आपके पास क्या है? मुझे दे दो, आपके पास क्या है? मुझे दे दो। तो आपके पास क्या है? इसके लिए हम क्या बनाएंगे? What do you have what do you have आपके पास क्या है? What do you have उसी तरह से तुम करना चा, तुम्हें करना चाहिए जो तुम कर सकते हो, आपके अंदर ये एबिलिटी है, तुम्हें करना चाहिए जो तुम कर सकते हो। तो करना चाहिए सिंपल सेंटेंस आप बनाओगे। आप, मैंने बार बार आपको मैं बता रहा हूँ कि आपको इसके लिए टेंसेस मॉडल्स का आना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपको टेंसेस मॉडल्स आते हैं तो आप कोई सा भी सेंटेंस बना सकते हो ईजिली। तो यहाँ थॉट की बात कर रहे थे ना, देखिए तुम्हें करना चाहिए जो तुम कर सकते हो, तो आप अपने मन की बात बता रहे हो ना किसी पर्सन को, अपने मन की बात बता रहे हो कि तुम्हें वो करना चाहिए जो तुम कर सकते हो। तो थॉट के बारे में बात करें, मन के बारे में बात करें, तो वहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे? व्हाट का यूज़ करेंगे। तो तुम्हें करना चाहिए, इसके लिए सिंपल सेंटेंस आप बनाओगे you should do, तुम्हें करना चाहिए you should do. जो जो के लिए आपको व्हाट का यूज़ करना है, तुम कर सकते हो यानी कि you can. यहाँ पे बार बार डू का यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है, बार बार डू का आप यूज़ नहीं करोगे, अब बस इतना ही बोल दोगे तो आगे वाले पर्सन को समझ में आ जाएगा। You should do what you can, तुम्हें करना चाहिए जो तुम कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है करो जो तुम्हें करना है, करो जो तुम्हें करना है, तो इसके लिए आप बोलोगे do what you can, do what you can, करो जो तुम्हें करना है। अगर इसी तरह से नेक्स्ट की बात करें तो हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है लिखो जो तुम्हें लिखना है, लिखो जो तुम्हें लिखना है। तो ये भी जैसा अभी मैंने सेंटेंसेस बताया ना, ये करो जो तुम्हें करना है, उसी की तरह सेम सेंटेंसेस ये भी बनेंगे, लिखो जो तुम्हें लिखना है। इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। इस सेंटेंसेस को फ्रेम करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। चलिए इसी से हम, इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट स्लाइड में जाते हैं। इस, इससे रिलेटेड हम बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं। जैसे कि अगर आपको बोलना हो कि मैं लिख रहा हूँ जो मैं लिख सकता हूँ, I am writing what I can write, ठीक है। वैसे ही मैं जानता हूँ जो तुम कहना चाहते हो। मान लो किसी पर्सन ने आकर आपसे बोला कि भाई जानते हो आज क्या क्या हुआ, तो आप उस समय बोलो कि मैं जानता हूँ जो आप कहना चाहते हो, I know what you want to say, I know what you want to say, यानी कि जो के सेंस में जब आप थॉट की बात करें, मन की बात करें, तो वहाँ पे आप व्हाट का यूज़ कर सकते हो जो के सेंस में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है व्हेन। व्हेन का यूज़ हम कब करते हैं? जब हमें किसी से टाइम पूछना होता है ना, जब हमें किसी से, किसी से टाइम पूछना होता है तब हम उसमें कब का यूज़ करते हैं कि तुम कब सोते हो, तुम कब दिल्ली जाओगे, तुम कब आओगे, तुम कब खाओगे, तुम कब पढ़ोगे, तुम कब खेलोगे, यानी कि कब, यानी कि टाइम के बारे में आपको पूछना होता है, आस्क अबाउट टाइम।
टाइम के बारे में पूछना होता है तो वहाँ पर व्हेन का यूज़ करते हैं कब के सेंस में। लेकिन जब आप बोलते हो ना, जब तुम आना पढ़ाई कर लेना, क्या आप मोबाइल यूज़ करते हो जब आप पढ़ाई करते हो? क्या जब तुम बोलोगे मैं आपके घर आ जाऊंगा, जब आप कहोगे तब मैं आपका काम कर दूंगा। तो जब, जब के बारे में भी अगर आपको बात करना हो तो व्हेन का ही यूज़ करते हैं, ठीक है। तो कब और जब के लिए व्हेन का यूज़ आप कीजिएगा। आपके सेंटेंस रहेंगे, आप कब दिल्ली जा रहे हैं, आप कब दिल्ली जा रहे हैं, तो आप बोलिएगा when are you going to Delhi, when are you going to Delhi, आप कब दिल्ली जा रहे हैं। नेक्स्ट है, आप कब से लिख रहे हैं। देखिए यहाँ पर कब तो है, साथ में से है, आप टाइम के बारे में पूछ रहे हैं ना, इसलिए इसके लिए हम सिंस व्हेन का यूज़ करते हैं। अगर सिर्फ कब रहता तो व्हेन का यूज़ करते, लेकिन कब से आप बोल रहे हो ना, तो वहाँ पे आपको सिंस का यूज़ करना है। सिंस व्हेन, सिंस व्हेन भी हमारा WH family वर्ड्स होता है। Since when have you been, since when have you been writing this, since when have you been writing this, आप कब से लिख रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट है, आ, जब आप आओगे, जब आप आओगे मुझे बता देना, मैं आपके, आपको लेने के लिए आ जाऊंगा। तो जब आप आओगे इसके लिए हम सेंटेंस बनाएंगे when you come, when you come, जब आप आओगे। अब आप बोलोगे कि मैम आपने तो गलत बता दिया, यहाँ पर तो आओगे है, फ्यूचर की बात कर रहे हैं, तो विल का यूज़ क्यों नहीं किया? बिल्कुल आपके माइंड में ये सवाल तो आने चाहिए कि अगर आपने हिंदी वाले सेंटेंस फ्यूचर में है तो मैंने विल का यूज़ क्यों नहीं किया है। गाइस, क्योंकि जब आप रिलेटिव प्रोनाउन की बात करते हो, जब का सेंटेंसेस आप बोलते हो, तो अगर आपका सेंटेंस फ्यूचर का ही क्यों ना हो, उसे आपको प्रेजेंट में ही बनाना है, फ्यूचर में नहीं जाना है, ठीक है। तो जब आप आओगे व्हेन यू कम बोलेंगे, ना कि व्हेन यू विल कम बोलेंगे, ठीक है। विल का यूज़ नहीं करना है, भले फ्यूचर में रहे लेकिन उसे प्रेजेंट में ट्रांसलेट करनी है। जैसे जब आप बोलते हो इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना, और एक सेंटेंस जब आप लिखोगे इसको भी आप ट्रांसलेट करना कि जब आप लिखोगे इसका इंग्लिश क्या होगा, इसे ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। देखते हैं कैसे आपको समझ में आया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है विच। विच का यूज़ करते हैं जब किसी की चॉइस पूछनी होती है ना, चॉइस पूछने के लिए हम विच का यूज़ करते हैं। तुम्हें कौन सा कलम चाहिए, तुम्हें कौन सा बुक चाहिए, तुम्हें कौन से कपड़े चाहिए, तुम्हें कौन से, अ, घर चाहिए, तुम्हें कौन से जूते चाहिए। तो कौन सा, कौन से, कौन से के लिए आपको विच का यूज़ करना है WH family वर्ड्स के रूप में। लेकिन अगर आप जो बोलते हो ना, देखिए विच में भी जो आया, लेकिन ये आप किसी थिंग्स के बारे में बात करोगे या किसी एनिमल के बारे में बात करोगे तब आप जो के सेंस में विच का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जब आप किसी थिंग्स की बात करोगे या फिर एनिमल की बात करोगे तब आप जो के सेंस में विच का यूज़ करोगे, ठीक है। पहला सेंटेंस है उस आ, उसमें से कौन तुम्हारी बुक है? बहुत सारी बुक रख दी है, मान लो आपने बुक लेकर आपको नया बुक मिला था, आपने बुक में नाम नहीं लिखा था, अब स्कूल गए, स्कूल में निकाले थे पढ़ने के लिए और आपका फ्रेंड के साथ आपका बुक मिक्स हो गया। अब आपने टीचर से कंप्लेन किया कि टीचर मेरे बुक मेरा बुक नहीं मिल रहा है, तो सभी के बुक निकाल दी टीचर और उसमें से आपको बोल रहे हो कि उसमें से तुम्हारा बुक कौन सा है, पहचान लो, आपकी जो है वो आप ले लो। तो उसमें से कौन सी तुम्हारी बुक है उसके लिए बोलेंगे which of them is your book, which of them is your book. Next है हम में से कौन तुम्हारा दोस्त है, सही सही बताना हम में से कौन तुम्हारा दोस्त है। तो इस सेंटेंसेस को हम बनाएंगे which of us, which of us हम में से कौन इज योर फ्रेंड, हम में से कौन तुम्हारा दोस्त है, which of us is your friend. ठीक है, यही समझ में आ गया। नेक्स्ट देखते हैं, मुझे वो किताब दो जो आपके पास है। तो आप थिंग्स की बात कर रहे हो ना, किताब तो एक वस्तु हो गया, थिंग्स हो गया। तो मुझे वो किताब जो दो जो आपके पास है, इस सेंटेंसेस को बनाएंगे मुझे दो, यानी कि give me the book, give me the book, मुझे वो किताब दो, गिव मी द बुक। जो आपके पास है उसके लिए हम बोलेंगे which you have, you have यानी कि पास होने के सेंस में हैव का यूज़ करते हैं। Give me the book which you have, मुझे वो किताब दो जो आपके पास है। उसी तरह से मैं वही कार खरीदूंगा जो आपके पास है, मैं वही कार खरीदूंगा जो आपके पास है। इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हुज। हुज का यूज़ करते हैं किसका, जब आपको किसी चीज़ पर पोजीशन मालिकाना हक जानना हो, जब आपको किसी चीज़ पर पोजीशन समझना हो यानी कि मालिकाना हक के बारे में आपको पूछना हो तो वहाँ पे हुज का यूज़ करेंगे। यह कार किसकी है, यह घर इतना बड़ा जो घर नजर आ रहा है ये घर किसका है, ये नया जो स्कूल बना है ये किसका है, आ, वहाँ जो वहाँ जो कार हमने देखी थी वो किसकी है। तो किसका, किसके, किसी के हक के बारे में आप पूछ रहे हैं ना, उसकी पोजीशन के इस कार पे हक किसका है, इस किताब पे हक किसका है, इस घर पे हक किसका है, तो हक के बारे में आप बात कर रहे हैं, वहाँ पर किसका के सेंस में आपको हुज का यूज़ करना है। लेकिन जिसका के सेंस में भी हुज का यूज़ करना है, जिसका ये कलम है ले जाओ, जिसका ये भाई है इसे ले जाओ, जिसकी भी ये किताब यहाँ पर छूट गई है वो ले जाओ। तो जिसका, जिसकी, जिसके के लिए भी आपको क्या यूज़ करना है, हुज का यूज़ करना है। ठीक है, जैसे आपका सेंटेंस है यह किताब किसका है, यह किताब किसका है, तो सिंपल सेंटेंस बोलेंगे whose is this book, whose is this book, यह किताब किसका है, हुज इज दिस बुक। उसी तरह से यह मोबाइल किसके हैं, आप पोजीशन पूछा है कि यहाँ जो मोबाइल छूटा हुआ है आप उठाए और पूछे कि ये मोबाइल किसके हैं, तो आप उस समय बोलोगे whose is that mobile, whose is that mobile, ये मोबाइल किसके हैं, हुज इज दैट मोबाइल। ठीक है, ये समझ में आ गया। नेक्स्ट देखते हैं, जिसका ये पेन है आवर ले जाओ, जिसका ये पेन है आओ और ले जाओ, तो हमारा सेंटेंस बनेगा, ये हमारा ये हमारा जिसका वाला सेंटेंस है, तो जिसका ये पेन है, whose pen is this is, whose pen this is, आओ और ले जाओ, come and take, come and take. तो हमारा सेंटेंस बन गया whose pen this is, come and take, जिसका यह पेन है आओ और ले जाओ, ये टी है। तो आपको समझ में आ गया कैसे सेंटेंसेस बनाए जाते हैं। तो इसी के साथ हम लोगों ने सारे WH family वर्ड्स और रिलेटिव प्रोनाउन को एक साथ कवर कर लिया है। आपको ऐसी एक साथ ये दो टॉपिक को कवर कराया हुआ वीडियो आपको नहीं मिलेंगे, आपको एक कंफ्यूजन नहीं होगा कि रिलेटिव प्रोनाउन में वर्ड का यूज़ कैसे करना है और WH family वर्ड्स में वर्ड का यूज़ कैसे करना है। बस आपको सेंटेंसेस के लिए टेंसेस और मॉडल्स का आना ज़रूरी है। और गाइस अगर आपको टेंसेस नहीं आते हैं, मॉडल्स नहीं आते हैं, तो आप लेफ्ट साइड क्लिक करके आप हमारे टेंसेस वाली वीडियोस को विजिट कर सकते हो और राइट साइड क्लिक करके आप हमारे आ, किसी भी टॉपिक, चाहे वो मॉडल्स हो या इंपेरेटिव सेंटेंसेस हो, कुछ भी हो, सारे टॉपिक वाली वीडियोस को विजिट कर सकते हो। मैंने सभी टॉपिक पर वीडियोस बना रखी हूँ। आपको ये वीडियो कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर दीजिएगा और इसकी पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आपको पसंद आई होगी तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं और मेरे पढ़ाने का तरीका अगर आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें, देन ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक करें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग।